Hello everyone, here I am back with a new video आज हम बात करेंगे नामदिव धसल की पोएम मन्दाकनी पाटेल A Young Prostitute, My Intended Collage के बारे में धसल एक मराथी पोएट है, राइटर है और एक दलित एक्टविस्ट भी है वो एक founding figure थे दलित पैंथर मूमेंट के जो कि 1972 में आया था जो कि क्या है एक social movement है कास्ट हराकी को destroy करने के लिए अब सीधा बात करते हैं पोएम के बारे में तो जो एक पोएम है वो पोएट ने इस पोएम के थे जो है highlight की है Okay, so let's start the poem On a barren blue canvas कि एक नेले से canvas पर यहाँ पर जो blue color है वो क्या show कर रहा है pornography को कि एक बहुती बंजर साइ blue canvas है हर clothes ripped off हर thighs blasted open कि जो उसके कपड़े हैं वो फटे हुए हैं उसकी thighs open है A 16 year old girl surrendering herself to pain कि एक 16 साल की लड़की खुद को surrender कर रही है pain को तो यह pain तीन टाइप का है यहाँ पर physical pain और फिर emotional pain और mental pain next line है and a big it's not full of blood यहाँ पर जो pig है वो male को represent करते हैं जो उसे exploit कर रहे है it's not full of blood कि वो कैसे अपना जो erectile orgasm है उसे उसे exploit कर रहे है the face that seems attractive is not really a face कि जो face तुम्हें बहुत attractive दिख रहा है वो actual में एक face है ही नहीं behind it lights the bitter reality of skull the ordinary truth कि जो इस चहरा है इसके पीछे एक skull है जो कि इसके exploited self को दिखाता है कि कितने अतिचार उसने जहले हैं अपनी जंदगी में तो यहाँ पर जो poet है वो बता रहे है कि यह ornament से सजीद जो तुम्हें लड़की दिख रही है यह actual में attractive नहीं है वो तुम्हें सिर्फ बाहर से सुन्दर दिख रही है अंदर से बहुत ही tormented है When someone's flesh is ripped off to what terminal do the parts of skeleton leads you कि जब किसी जो आत्मी है उसके flesh को चीरा जाए तो उसका skeleton आपको जो दिखाएगा वो है इसका असली self जो कि क्या है एक बहुत ही violent तरीके से torment किया हुआ self In the backyard of love all you find is fruits of fear and disgust कि जो तुम्हें यह बहुत fancy से चीज़े लग रही है ना love making इसके पीछे क्या है fear है और disgust है मन दाकिनी पाटिल के माइंड में एक prostitute के माइंड में जो fear और disgust होता है उसको यहाँ पर poet ने highlight किया है An infinite and sovereign nothingness stalks us all कि एक बहुत ही vague सा idea है जो हम हमेशा stalk करता रहता है People whom we regard as our own are mere heaps of dust कि जिल लोगों को हम सोचते हैं कि हमारे अपने हैं और यह हमारी help करेंगे वो ही हमें क्या करते हैं हमारी bodies को rip करते हैं अलफ is for anar B is for bandar P is for punkha T is for talwar T is for tattoo C is for summer तो अपना एक अलगी vocabulary present करते हैं जो letters हैं उनके लिए कि देखिए हमारा जो vocab है हमारा जो letters है हमारा जो language है वो बहुत अलग है आप से हमारा culture अलग है शायद इसलिए आप हमें एक अलग तरीके से देखते हैं आप हमें इनसान नहीं मानते हैं और हमें बहुत गंदी तरह exploit करते हैं धसल यहां पर जो कमाठी पुरा है उसका एक description हमें देते हैं मतलब कि मैं इन में से एक हूँ इसलिए जो मेरी poetry है वो भी इनके बारे में ही है विजे तिंदुलकर इसके बारे में लिखते हैं कि इस एक अलगी world है जहां पर रात को ही सारे दिन वाले काम होते है जहां पर खाली पेट होते है और लोगों के अंदर desperation होता है मतलब कि जो हैं पर कौन से काम होते है prostitution होता है फिर beggars, thieves यह सारे जो काम है वो रात में होते हैं तो वो बात लिखते हैं विजे तेंदुलकर चित्रे की words में अगर इस चीज़ को put करें तो वो बोलते हैं कि जो नामदेव है वो अपने जो activism है उसे अपनी poetry से separate ही नहीं करते हैं उनके लिए जो poetry है वो ही activism है और activism ही poetry है तो यह था critical approach to the poem अब continue करते हैं poem को So is the worship of the geographic counters of the man and the romance of us fucking तो यहां पर वो एक जो intercourse है उसका image present कर रही है कि जो men है they only want to engage into the romantic relationship with the women वो वैसे उसका कोई respect करते नहीं है मांडा your mind is neither of ash nor of marble अब वो मंदाकनी पार्टिल को मांडा कहके address करते हैं कि मांडा तुम्हारा दिमाग ना तो किसी राख का बना है ना ही किसी marble का बना है I feel your hair, your clothes, your nails your breast कि मैं feel कर पा रहा हूँ तुम्हारे बालों को, तुम्हारे कपडों को तुम्हारे नाखुनों को और तुम्हारी breast को as though they were my own they revealed to me within myself जैसे कि मैरे ही हूँ वो मुझे कुछ रिवेल करते हैं colonies of death, hunchbacks left to die in the streets वो मुझे रिवेल करते हैं उन लोगों के एक circumstances को या situation को जिनको सडको पर मरने के लिए छोड़ दिया गया हूँ sandwiches, treats, milk of she dog that just give birth to her litter तो बोलते हैं कि अब जो हमारा description है place का वो present किया गया है कि हमने एक dog के puppy की तरह हैं जैसे कि हमें छोड़ दिया गया हो गलियों में बस जीने के लिए हमारा कोई ज़्यादा से existence का value नहीं है they don't let me reach up to you to your lips, up to your eyes until now, you and I were unrelated to each other कि वो मुझे ना तुम से contact ही नहीं करने देते हैं यहाँ पर power dynamics दिखाया गया है कि जो सिर्फ rich लोग है ना वो ही तुम्हें पा सकते हैं मैं तुम्हें नहीं पा सकता हूँ अभी तक हम एक दुसरे से unrelated थे and there were no calls to each other borrowing calls in us कि हम दोनों में कुछ similarity है हम दोनों ही अंदर से मतलब बिल्कुँ खोकले होते जा रहे we don't have aspirations in our life लेकिन फिर भी हमारी जो commonness है उसको कोई एक medium नहीं मिला था बातचीत करने का this period is as long as 10 miles as close as 10 seconds and in its area तो भोल रहे हैं कि यह time नहीं बहुत लंबा है you me seeds a splinter of glass nibblingers and a thousand states of being कि ऐसा लग रहा है मानों कि कोई एक sharp piece of glass हम दोनों को काट रहा हू एक thousand states of being में बहुत सारी जो identities है उसके अंदर मतलब हमारा कोई fixed identity नहीं है हम कोई particular you know identity के साथ पैदा नहीं होते हमें जैसा हमारा situation होता है उसके साथ ही जीना पड़ता है never before has I seen a face so devoid of light कि मैंने इस चेहरा कभी पहले नहीं देखा जिसका बिलकुल चाम ही उड़ गया हू as was yours and of a thousand other females like you जैसा कि तुम्हारा था और बहुत सारी महिलाओं का है जो कि तुम्हारे जैसी है flashing out from so many countries and so many cages जो कि अलग-अलग देशों से है और एक common cage में बंदी हुई है and are bearing so many different names लेकिन उनके नाम अलग-अलग है मतलब वो यहां पर जो एक prostitution का पूरा एक you know web है उसको दिखा रहे है कि कैसे जो बहुत सारी women है इसके अंदे फसी हुई है and they are being tormented day by day लेकिन उनको कोई भी बचाता नहीं है now I have developed a taste for the wither tree as well as its dried up bark लेकिन नम मैं जो तुम्हारे pain है उसको understand कर पा रहा हूँ I have been dazzled up by your worn down and lacklustre face कि जो तुम्हारे एक अन-एस्पारिंग सा face है मैं इसकी तरफ बहुत जाता आकरशित हो रहा हूँ from that lacklustre look you descend into me and on me कि तुम्हारे इस अन-एस्पारिंग face से आकरशित होके ऐसा लग रहा है कि मैं तुमसे connect हो रहा हूँ तो एक जो sense of connection है यहाँ पर वो show किया गया है you make anguish scream inside me and stream inside me and appropriate me कि तुम मेरे अंदर नहीं गुसे की आग को जला देती हूँ is that the scream of an ending क्या वो एक ending का scream है एक cheek है अंत की या फिर is it the end itself a scream beginning या फिर एक जो cheek है वो शुरुवात की cheek है the end is a scream and unregreted event कि जो end है वो अपने आप में ही एक cheek है an amended constitution and its pretence of reform कि जो हमारा constitution वो pretend करता है कि ठीक है हमने constitution बना दिया तो reform हो गया लेकिन ऐसा नहीं है सिर्फ constitution बनाने से reform नहीं आता है उससे सिर्फ आप political rights दे सकते है social rights के लिए आपको ground level पर काम करना पड़ेगा people stunned by darkness themselves turn into darkness कि जो लोग हैं वो इस dark web के अंदर फसे हुए है sparrows come out of darkness flying and then they drop dead कि जो भी लोग इस darkness से बाहर आने की कोशिश करते हैं उडने की कोशिश करते हैं तो उनको मार दिया जाता है रोक दिया जाता है यह सब करने से the wings grow enormous and put a world war to shame कि जो उनके उभरते हुए wings हैं उनको काट कर यह जो पूरा world है उसको shame में डाल दिया जाता है मतब एक humanity पे question लगा रहे हैं कि जब यह लोग aspire करते हैं कुछ you know अपने development करने का कुछ बढ़ा करने का तब इनको रोक दिया जाता है इनके रास में बहुत सारे hurdles आते हैं तो उस चीज को यह पे show किया गया है कि यह सारे चीज़े ही humanity को शरम सार करती है from the imagination from the reality from the low from the waterfall from the tree from the shadows I see the light within you storming and grinding the grain grain तो बोलते हैं कि सारे imagination से reality से law से सारे जो forces हैं हमारे आराओं मैं उन में से देखता हूँ तो तुम्हारे अंदर देखती है एक अलग ही light तुम्हारे अंदर power है तो एक जो empowered status है मंदाकनी पाटेल का एक prostitute का उसको show करते है grief is mentioned and grief walks toward the grave कि हाँ दुख है and जो दुख है वो हमें grave की तरफ लेके जाता है the beloved is only a sanctified form of a war कि जो beloved है एक जो lover होती है वो भी कोई ऐसा नहीं है कि उसको बहुत अच्छा treatment मिलता है she is also like a war बस उसको थोड़ा सा ठीक है कि एक societal तोर पर लीगल सा चीज दे दिया जाता है कि हाँ she has some purity kind of thing लेकिन एक larger extent से देखे तो उसका कोई ज़्यादा value नहीं होता है नहीं उसको freedom होता है नहीं उसको equality होता है she just have to fulfill the desire of a male जो कि उसका एक mere goal माना जाता है जिंदगी का the lover is just a glorified pimp women are merely printed woes of man men are just pimps of women तो यहाँ पर एक जो relation है दिखाया गया है कि किसी के लिए किसी का कोई हैमियत नहीं है जो ए प्रोसिटूशन का work है इसमें ना तो male women के respect करता है नहीं women male के respect करती है they just both are satisfying their own needs the relationship of men and women is just like take a few woes, take a few pimps take a few chewing sticks to clean the teeth कि जो male है या फर जो female है वो बस एक दुछरे को use करते हैं and they just throw them away तो फिर में ली हाँ पर women का reference दिया गया है that and throw them away after use and then gargle with the holy water of the river कि जो indulge होते हैं इसमें दोनों male और female होते हैं लेकिन जो taboo है जो stigmatize कर दिया जाता है वो एक female को कर दिया जाता है उसको कोई virtue और पाइस वाला चीज आ जाता है कि तुम तो अब पाइस लेडी नहीं हो वो सारी चीज हैं लेकिन जो male होता है उससे कोई ऐसी expectation नहीं रखी जाती कि आप जो brothel से उनको visit ना करें तो यहाँ पर बोला गया है the holy water of the river मतलब कि जो male है वो खुद को तो purified दिखा देता है लेकिन जो female है उसको भी purified नहीं किया जाता है एक बर उसके उपर जो एक वो sanction लग गया तो लग गया that cannot be you know taken away from her at any cost मांडा माई पी हैं look out the window when a new world is born कि ओ मांडा बहर देखो खिड़की से एक नया सा वर्ल्ड है इस brothel की जो दुनिया है उससे बहर देखोगी तो एक बहात ही hope से भारा दुनिया है जो चीजे है तुम्हें जो बहात ही torment करती है उन्हें तुम्हें छोडना पड़ेगा embrace skin deep love a whirlpool of illusion that's a spell bounding all the time that's not a whirlpool but mere silt and it's just a slave to wounds कि जो तुम्हारे wounds है उनको तभी तुम क्यार कर पाओगी जब तुम्हें एक hope देखोगी outside the window cuts of the leg of an ant with an axe it will crawl till it collides with the end कि अगर हम एक जो ant होता है एक चीटी होता है उसके पैरों को काट दे तो फिर भी जो अपने घुटनों के बल है चल के वो end तक पहुंची जाएगी तो इसी तरीके से हमें पता है तुम्हें बहुत torment किया गया है लेकिन still you have to crawl to your end तुम्हें अपना जो goal है अपने जिन्दगी का जो एक लक्षे है उसे प्राप्त करना होगा by you know walking with your legs वो बोल रहें उसके बाद जो तुम्हारे जो सारी चीज़ है न तुम्हारे flesh है, hair है सारी चीज़ वो कोई मतलब ने रहेगा फिर तुम्हें एक नई जो उमंग है उसके साथ जी होगी यह सारी चीज़ है वो पीछे छुट जाएंगी और एक नया जीवन है जो वो स्टाट हो जाएगा isn't what you gave to one man and what took from him enough for you you hallucinate the darkness is a tree, the sky, a sea, a flower, a bed hallucination cheats and leads to the grave कि जो तुम्हारे जो जिन्दगी है न वो तुम्हें चेंज करनी होगी and you have to see the hope outside as I already told you कि you have to look outside of the window to see the hope which is lost inside you the old madam which keeps you cased she is known to people as destiny कि जो old madam है न वो जो तुम्हें बांध कर रखती है वो ही लोगों की destiny decide करती है she seizes abyss and turns it to the dust कि मतलब वो जो young young girls है उनको जो एक web है prostitution का उसमें धकेलती है और उनको एक धूल की तरह बिखेर देती है people who eat her up and survive defy death and lead what's life कि जो अमीर लोग है वो सिर्फ पैसे के बल पर ही तुम्हारा exploitation करते है जो की एक बहुत ही capitalism का भी concept यहां पर दिखाया गया है कि कैसे पैसे के बल पर एक जो individual है उसको exploit किया जाता है जो एक silence का ट्रोप है वो यहां पर दिखाया गया कि कैसे हर जंग एक शान्ती फैली हुई है जो people are silent, everything is silent all the round अब तुम्हें जो अपनी आखे है उनसे ही एक खोप है जो उसका रास्ता देखना होगा Delving into the grain waves with your hands instead of extracting minerals from the surface, recovering compassion from it कि मुझे तुम्हें ना deeply जानना है कोई surface level पे नहीं जानना क्योंकि अगर मैं surface level पे जानूँगा तू अच्छे से तुम्हें समझ ही नहीं पाऊंगा That which really grows scales isn't really a surface कि जो चीज़े surface level पे देखे जाए वो actual में उनका deep analysis नहीं हो सकता Flames refuse to look at the scales, only ash stare at them and sneezes and continues to leave People who are merely involved in living are actually dead and gone cold कि हम जो हमारा basic task क्या है सिर्फ breathe करना, हमारा कोई एक goal नहीं है को identity नहीं है तो इसको जीना नहीं भूलते हैं एक mere breathe करना is not a life तो बोल रहा है कि इसका मतलब यह है कि we are dead, we have gone cold तो एक ओ जो lifeless image है उसको दिखा रहे हैं कि सास लेने को मैं life नहीं मानता हूं जब तुम्हारा life में कोई mission ही नहीं है, कोई एक goal ही नहीं है, कोई identity नहीं है, कोई तुम्हेरे को गनाइज नहीं कर रहा है तो what is life to you? कि सिर्फ सास लेना life रहे गया है तो उस चीज़ को बिल्कुर deny कर रहे हैं कि then we are actually dead they fall in love and into a tangle of love and mind your eyes are flame and your touch sparkle are revolution फिर वो जो अमन्दाकिनी है, उनको एक बहुत ही sacred और pure image of goddess kali के रूप में देखते हैं कि जो तुम्हारी आखे हैं उनमें एक flame है your touch spark are revolution कि जो तुम्हारा touch है उसे एक revolution का spark generate होगा you are a sandalwood, तुम्हें एक चंदन की लकडी की तरह हो and you are a healing bark of a bubble tree तुम्हारा जो body है उसके अंदर एक healing power है you are a sword and the blood dripping from the neck तुम्हें एक तलवार की तरह हो you are the living lightning and you are the water in the bones तुम्हें एक बिजली की तरह हो touch the animate and the inanimate with your dry moist fingers कि जो living or non-living objects है उनको अपनी उंग्लियों से चूदो and then see how the magic in your lustreless existence work कि कैसे एक बहुत ही magic होगा एक बहुत ही अचंबित सी चीज़ें होगी फिर तुम्हें देखना कि जो तुम्हारे अंदर की power है एक बर उसे समझ कर तो देखो फिर देखना क्या-क्या magic होते हैं Just the touch of a finger will turn the stone into platinium कि जो तुम्हारे एक touch है ना वो एक पत्थर को भी platinium में जो worthy material है उसमें convert कर सकता है You'll forget your ultimate slaughter कि जो तुम्हारे ultimate slaughter है जो तुमने violence जहला है वो सब तुम भूल जाओगी बस एक बर अपने अंदर की जो power है उसको जी कर देखो उसको समझ कर देखो and let your hopes be enlightened और अच्छे से अपने जो power से उनका use करो फिर वो first angel को ही repeat करते हैं On a barren blue canvas Her clothes ripped off Her thighs blasted open A sixteen year old girl surrendering herself to pain And a pig's snout full of blood कि जो ये तुम्हारा image था न Starting of the poem में अगर तुम्हें इसे change करना है तो अपने अंदर की शक्तियों को अपनी एक जो hope है उसे समझो Then only you can change this image और तुम बहुत ही एक empowered women के रूप में उभर कर आओगी So this was all about the poem Hope you understood that If you have any query or question Please do drop that in the comment box Share the video Subscribe the channel Thank you so much